अच्छा अच्छा जीवामृत तैयार कर रखा।
जीवामृत है। हाँ जी।
ठीक ठीक। तो ऑर्गेनिक के लिए भैया थोड़ा सा सहज सहज आना पड़ा है, एकदम नहीं आता।
आना पड़ा जी। समय लगा जी।
हाँ खेत को दो तीन साल चाहिए कम से कम। थोड़ा थोड़ा उसमें डोज इसकी रासायनिक की घटाई जा और इसकी बढ़ाई जा, जब जाकर आया जा।
हाँ चार पाँच। हाँ। हाँ जी हाँ जी अभी आओगी।
हाँ बिल्कुल। सही है आपका तरीका, इस तरीके से करो अपना।
हाँ जी।
तो भाइयों, आपको ज़रूर पसंद आएगी। साथियों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Rahul Siwach में। और आज भाइयों, मैं शकोती टांडा गांव में हूँ। और सामने देखिए भाइयों, खेत जो है, किसान ने जो है ट्रेंच विधि से गन्ना लगाया और उसके साथ में जो है केला लगाया है। और ये लगभग तीन, दो बीघे के लगभग का होगा, तीन का जी? तीन बीघे तीन बीघे इनका खेत है ये। तो भाइयों, पिछले साल जो था इन्होंने इसमें केला लगाया था ये। तो अभी जो है किसान भाई से पूरी जानकारी लेंगे कि केले की बुआई इन्होंने कब करी, कौन सी वैरायटी है और गन्ने की कब करी। तो मैं मिलवाता हूँ एक बार आपको। हाँ जी, नमस्कार जी।
नमस्ते भाई।
हाँ जी, थोड़ा सा तो पहले अपना आप परिचय दो जी।
मेरा नाम ब्रजभूषण, गांव सकोती, मेरठ।
जी। जी। अच्छा अच्छा। तो एक चीज़ बताओ जी, आप जैसे सादी बुआई कर रहे थे अब तक अट्ठाईस तीस इंची की, और ट्रेंच पे आ गए केले की फसल जो आपने लगाई, तो मतलब कहाँ से आपने देखा कुछ या कैसा मनमाई की वही ऐसा लगाया जा?
ये केला हमने मी, मीरापुर के पास एक गांव है, वहाँ वहाँ देखा था।
अच्छा अच्छा, मीरापुर के पास जी।
वहाँ भी ऐसे ही गन्ने में लगा हुआ था और उनके केले में फल भी आया हुआ जब हम दे, देखे देखे हमने तो उनका देख कर लगाया था।
जी जी। ठीक ठीक। अच्छा अच्छा। तो जी आपने जैसे इसकी बुआई करी जी, तो कब की बुआई थी इसके अंदर गन्ने की?
ये थी जी असोजी बुआई।
असोजी।
जी।
अच्छा, असोजी गन्ना बुआई करी।
हाँ जी।
अच्छा, खूड़ से खूड़ की दूरी कितनी है जी?
ये जी दो खूड़ तो ढाई फुट पे हैं
अच्छा अच्छा, हाँ ये ढाई फुट हो गए।
और ती, तीसरा खूड़ यो आ, आठ फीट पे है लगभग।
ठीक। अच्छा, आठ फीट पे, आठ फीट पे बीच का गैप है पैड।
जी।
अच्छा अच्छा। तो जी आपने बुआई वैसे तरीके से करी अपनी, सिंगल बड से या वैसी कुछ से कर दे?
सी, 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 सिंगल बर्ड कर रखी थी।
सिंगल बड से, सिंगल बड से बुआई करी गई इसकी।
हम्म। हाँ जी।
अच्छा अच्छा। तो ये ऑर्गेनिक बता रहे थे आप, ऑर्गेनिक तरीके से करा?
ऑर्गेनिक किया था लेकिन वो हो नहीं पाया, फिर हमें इसमें यूरिया लगाना पड़ा।
अच्छा, हो नहीं पाया। अच्छा, यूरिया लगाना पड़ा, चल नहीं पाया खेत जी।
हाँ चल नहीं पाया ऑर्गेनिक।
जी जी। तो जैसा आपने गन्ने की बुआई कर दी थी, तो केले की सब कितने दिन बाद करी लगभग?
केले की बुआई करी जी एक जुलाई को 2021 में।
एक जुलाई को जी। अच्छा अच्छा। तो प्योद वगैरह कहाँ से ली थी जी?
प्योद ली मंगाई तो जी बाहर से थी, हम तो इसे मीरापुर के पास से ही लेकर आए थे उनसे।
अच्छा, मीरापुर के पास है। कौन सी वैरायटी जी?
ये रावा प्लस है।
रावा प्लस। तो भाइयों रावा प्लस तो केले की वैरायटी होगी और जुलाई में इन्होंने लगाई थी ये। और तो इसमें जी ज़्यादा देख रेख करनी पड़ा, कोई दवाई ववाई केले के लिए भी ज़रूरत पड़ा है?
केले वेले में दवाई कोई जरूरत नहीं, बस खाद वाद गिरना पड़े।
अच्छा अच्छा। तो जैसा आपने पिछले साल यह सोजी लगाया जी, तो गन्ने का एवरेज क्या आया इसमें मतलब लगभग आपका?
गन्ने का आगे जी अट्ठावन साठ क्विंटल का बिका।
अच्छा अच्छा, अट्ठावन साठ का। तो गन्ना तो ठीक ले लिया जैसे आठ फुट की तो लड़ाई।
हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया गन्ना है आप।
अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया जी।
हम्म।
तो आपकी बार में इसमें फल आओगा जी?
अब का फड़ा होगा इसमें जी चौदह महीने में पहली फसल आओगी।
कितने दिन का बताया था उन्होंने फल आ जाएगा? चौदह महीने में पहली फसल।
हाँ लगभग ये ग्यारह महीने की होगी फसल।
हाँ जी हाँ जी।
अब और दो दो महीने में इसमें फल आ जाओगा।
अच्छा अच्छा। तो जैसे आपने मीरापुर वहाँ देखा तो क्या बता रहे थे कि बीजे के बीघे में क्या एवरेज आ जाए इसका लगभग?
जी। इसका फल आओगा जी बाईस कि, किलो से गहरी स्टार्ट होगी जी और बयालीस किलो तक जाएगी।
अच्छा अच्छा। आप तो शुरू में कर रहे हैं ना मतलब अभी पता भी कुछ नहीं।
हाँ हम तो शुरू में कर रहे हैं।
अभी तो उनका बताया इस हिसाब से कर रहे।
हाँ हमें कुछ नहीं पता। उनका बताया कर रहे हैं जी थोड़ा ही लगाया जी हाँ।
हाँ जी, और थोड़ा ही लगाया आपने। हाँ जी हाँ जी। तो देखो भाइयों, किसान जो है, देखो, नया प्रयास करा एक, और ऑर्गेनिक की तरफ़ भी इनका प्रयास था, लेकिन वो चल नहीं पाया। बता दी बिल्कुल सच्चाई। ये नहीं है कि कोई झूठ बताया जा रहा है यहाँ पे। बिल्कुल वीडियो में सच्चाई दिखाई जाती है। तो केला देख लो आप, इनका शानदार केला खड़ा है, और दो बीघे में जो है किसान पूरी तसल्ली कर लेंगे, जब बढ़ाओगे, नुकसान होगा तो कट जाएँगे।
हाँ जी हाँ।
हाँ जी, गन्ना आपने ले लिया, अट्ठावन साठ ही वैसा निकलता आपका, कोई नुकसान नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ। और अब इसमें पेडी भी इससे कम नहीं निकलने की।
हाँ पेडी भी नहीं निकलने कम।
अट्ठावन पे जाके साठ पे पेडी भी।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो जी, और कुछ किसानों से कहना चाहोगे?
भाई ये है जी अब आगे जो हमारा फ़ायदा होगा फिर बताऊँगे आगे क्या हो गया हमारी गैल।
हाँ बिल्कुल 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 सही कह रहे जी।
हाँ जी।
हाँ नहीं हाँ नहीं क्या, नहीं होगा तो जो है दो ही बीघे, कोई ज़्यादा गन्ना तो इतना हो ही जाएगा।
फालतू बोलने क्या फ़ायदा हम बस बस सही बात है।
गन्ने की तो कोई दिक्कत ही नहीं।
हाँ।
साथियों देखिए कबूटा का ए दो सौ ग्यारह एन है, नए मॉडल का स्प्रे टैंक है,
तो भाइयों ये देख लो पूरी कंप्लीट जानकारी दे तो इसमें पोगे छोड़ दे तो ही क्या कर रहा
इसमें पलकड़े से कटनी है उधर से।
ट्रेंच विधि का गन्ना है।
एक दौर तक
हाँ जी।
और भाइयों इस गन्ने में सह
तो केलों के लिए खुदाई वुदाई करी इसमें कुछ?
कुछ नहीं करा जी इसमें पत्ती फैलाई थी
फ़सल में मूंग की फ़सल है और स्प्रे कर रहे हैं।
अच्छा
जो तीन बीघे खेत है लगभग तीन
जी जी।
इस ट्रैक्टर के बारे में,
बीघे तो ये पत्ती थी।
हाँ जी।
एक बराबर में चार बीघा खेत था उसकी ला के फैलाई थी इसमें।
मशीन के बारे में पूरी जानकारी की वीडियो हमारे चैनल पर मिलेगी Rahul Siwach पे।
बस ये
अच्छा अच्छा ठीक।
नमस्कार। पत्ती डाल रखी तो खरपतवार पर फ़र्क है।
हाँ हाँ।
हाँ नड़वाना नहीं पड़ा। तो भाइयों देख लो, किसान भाई ने पूरी जानकारी बता दी और एक कदम जो है बिल्कुल और सबसे हटके इन्होंने सह फसली में केले की फ़सल लेके देखी। तो देखो आज की वीडियो का उद्देश्य सिर्फ़ यही है कि जो हमारे किसान हमारे से जुड़े हुए हैं, वे देखेंगे। मैं इनकी अगली वीडियो भी बनाऊँगा कि इसमें फल वल आऊँगा या इन्हें क्या बचत होगी, वो बिल्कुल कंप्लीट मैं दिखाऊँगा, क्योंकि एक बिल्कुल सच्चाई बताई गई है। तो उससे किसानों को पता चल जाएगा कि केला लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। ठीक है ना जी?
सही बात है हाँ
हाँ हाँ जी। तो भाइयों वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी, कमेंट करके ज़रूर बताया करो। नमस्कार। तो चौधरी साहब एक जानकारी और लेनी है आपसे। जैसे आप ये जीवामृत तैयार करा आपने और चला के भी देखा होगा पिछले साल, तो आपको मतलब क्या अंतर लगा इससे?
जी। हाँ जी। इसका अंतर यो है जी जैसे हम खेत में यूरिया गिरे हैं उसका एकदम डी एक्शन आवे।
जी। हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हमारे खेत में ऑर्गेनिक मेटल है ऐसे चलाओगे इसका भी यूरिया की तरह से ही एकदम एक्शन आओगा।
जी जी। हाँ जी। एकदम आऊँगा जी।
हाँ जी।
तो तैयार कैसे कैसे कर रहे जी साहब?
तो यार जी इसमें देखो जी सुभाष पालेकर की जो पद्धति है वो है ये।
अच्छा अच्छा।
वो तो कहते हैं दो किलो गुड़ दो किलो बेसन एक किलो बड़े पेड़ की मिट्टी।
जी। जी।
बड़े पेड़ से मतलब बड़ या पिपड़।
जी जी, बढ़ के बढ़ के। पीपड़। हाँ जी हाँ जी।
हाँ जी हाँ। और एक एक सौ अस्सी लीटर पानी इसे मिला के और घुमा के छोड़ दो।
जी। हाँ जी। जी।
लगभग तीन चार दिन में तैयार हो जाए तीन चार दिन में सुबह शाम चलाना पड़ेगा।
अच्छा अच्छा। जी जी। बस तैयार है, फिर अपना पानी के साथ चला दो आप।
पानी से चला दो इसे।
बिल्कुल, ठीक।
इसमें जीवाणु पैदा हो जाए और इसमें वे सब जीवाणु पैदा हो जाए जो इस हमारे भूमंडल को आवश्यकता है।
हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ वो सब पैदा हो जाए।
ठीक ठीक।